अष्टम भाव में जन्म की राशि जब पड़ती है आपकी कुंडली के अंदर तो बहुत प्रभाव डालती है, क्योंकि दर्शकों, हमारी जो जन्म की राशि होती है वह हमारी पर्सनैलिटी पर बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट करती है। अब वो जाकर आपके अष्टम भाव में स्थित हो गई है, यानी जन्म के समय आपका जन्म लगन जो भी उदय हुआ हो उसके अनुसार अष्टम भाव में आपकी जन्म की राशि पड़ रही है, क्योंकि चंद्रमा अष्टम भाव में बैठ गए हैं। ऐसी परिस्थितियों में क्या प्रभाव देगी आपकी ये जन्म राशि, कैसा चेंज करेगी, क्या ऐसी खास क्वालिटी आपको देगी या फिर कोई खास कमी आपको देगी जो आपकी जन्म की राशि के व्यक्तित्व में होती तो है पर अष्टम में होने के कारण बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है या घट जाती है। आइए इसी को बारह राशियों के अनुसार विस्तार से जानने की कोशिश करते हैं। मैं astrologer Shailesh Jain आपका हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, अष्टम भाव में जन्म राशि तभी पड़ती है जब चंद्रमा अष्टम भाव में हो, अर्थात आपकी कुंडली के अंदर चंद्रमा अष्टम भाव में बैठे हैं, वहां पर जो राशि है वो आपकी जन्म की राशि हो गई। अब अगर आपके वहां पर मेष राशि है तो इसका प्रभाव आपके व्यक्तित्व पर क्या पड़ेगा? दर्शकों, बहुत सारी बातें होती हैं किसी एक राशि की क्वालिटी के अंदर, पर आज खास बात यही है कि उसे अष्टम से कनेक्ट करके बात करेंगे। तो मेष राशि वाले जब अष्टम भाव में स्थित हो जाते हैं, इसका मतलब ये है कि अपने मन की बात को मन में ही रखना शुरू कर देते हैं। सामान्यतः मेष राशि वाले अपनी बात पहली बार में बोल देते हैं, ज़्यादा समय नहीं लगाते, लेकिन अष्टम भाव में स्थित होने के कारण वो अपनी बात तुरंत कहना बंद कर देते हैं। वो यही मान के चलते हैं कि हम अपने अनुसार, अपनी क्षमताओं के अनुसार आगे बढ़ेंगे। ऐसी परिस्थितियों में वो ये करते हैं कि अपना लाभ देखना बंद कर देते हैं, किसी जल्दबाजी में नहीं रहते, पूरे इत्मीनान से चलते हैं और यहाँ ये उनकी क्वालिटी बढ़ जाती है, शांति प्रिय तरीके से चलना। वैसे मेष राशि से शांति प्रिय तरीके से चलने की थोड़ी उम्मीद कम करते हैं लोग, क्योंकि मेष राशि वालों को माना जाता है बड़ा जोश के साथ लड़ने को तैयार रहते हैं, लेकिन ये सबसे गलत धारणा है। यहाँ अष्टम भाव में मेष राशि वाला बिल्कुल शांत हो जाता है, किसी से कुछ नहीं कहता, पर्सनल रिलेशनशिप में भी आपसे ज़्यादा शिकायतें नहीं करेगा। आपके जो मन में आए वो करो, आपको जाना है जाओ, आपको रहना है रहो, आते को रोकता नहीं है, जाते को टोकता नहीं है। यानी मेष राशि वाला अपने आप की क्वालिटी को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है अष्टम भाव में।
लेकिन एक कमी भी बहुत ज़्यादा हो जाती है। ऐसी परिस्थितियों में मेष राशि वाला अगर कभी भी किसी भी तरह का जुआ खेलना शुरू कर दे तो वो अपनी सारी क्वालिटीज़ को ख़राब कर देगा। अब चाहे वो स्टॉक मार्केट के अंदर ही क्यों ना हो। इसलिए मेरी ये बात खास तौर पर ध्यान रखना कि जिस व्यक्ति की मेष राशि अष्टम भाव में पड़ रही है और वहाँ चंद्रमा बैठा है, इसका मतलब स्पेकुलेशन से बहुत ज़्यादा आपको दूर रहना है। दर्शकों, बारह राशियों का बताना है, इसलिए सिर्फ वही बताऊंगा जो अष्टम भाव में बैठने के कारण सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। तो अब बात करते हैं वृषभ राशि की, यानी आपकी वृषभ राशि अष्टम भाव में है, चंद्रमा वहीं पर है। इसका मतलब ये रहा दर्शकों कि आपको अपने कुटुंब की तरफ से बहुत ज़्यादा अलर्ट रहना है। किस तरह का अलर्ट? ये इस तरह का अलर्ट होगा कि आप बचपन से ही अपने कुटुंब पर थोड़ा सा डिपेंड रहना चाहते हैं और कुटुंब आपको बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट रखना चाहता है। यानी अष्टम भाव में वृषभ राशि यही कहती है कि अपने बेस पर ही सब कुछ कमाओ। क्या कमाओ? सिर्फ पैसा नहीं, मान सम्मान भी अपने बेस पर कमाओ। अर्निंग तो करोगे ही करोगे, इवन बचपन के अंदर मार्क्स भी आप अपने बेस पर। कभी-कभी वृषभ राशि में जब चंद्रमा अष्टम भाव में बैठे होते हैं ना, तो ऐसा व्यक्ति जो होता है स्वयं सारी चीज़ों को डेवलप करता है और स्वयं ही आगे बढ़ता है। अब इसे अगर नेगेटिव अंदाज में सुनना चाहते हैं तो ये समझ लीजिए कि कोई साथ नहीं देता, इस कारण स्वयं करना पड़ता है। लेकिन प्रश्न ये उठता है कि क्या हम स्वयं कर पाएंगे? बिल्कुल कर पाएंगे, क्योंकि अंतर मन अष्टम भाव में चला गया वृषभ राशि के अंदर। इसका मतलब अपनी एनर्जी को समेट कर एक जगह लगाना आ जाता है। बस एक ही बात होनी चाहिए कि क्या उसमें हमारा कोई फ़ायदा हो रहा है या नहीं। तो वृषभ राशि वाला जैसे ही अपना उसमें कोई फ़ायदा देखता है, चाहे पैसे का हो, चाहे मान सम्मान का हो, चाहे बचपन में या यंग एज में मार्क्स का हो, करियर का हो, हंड्रेड परसेंट अपनी पूरी एनर्जी को वहाँ लगा देगा और अष्टम भाव चुपचाप आपको उस टारगेट पर पहुँचा देगा। पर ध्यान रखना, आपको यह बात शेयर नहीं करनी है। ज़्यादा खुश होकर किसी को बताई ना, सब गड़बड़ हो जाएगा। ऐसे ही मिथुन राशि वाले की जब जन्म राशि अष्टम में पड़ रही है, इसका मतलब क्या है, उनके व्यक्तित्व पर क्या खास प्रभाव पड़ने वाला है। ऐसा व्यक्ति जो होता है वो एक तो पहले ही बहुत ज़्यादा लोगों पर थोड़ा सा नज़र रख के चलता है, यानी अपने आसपास के लोग, अपने मित्र, अपने प्रियजन, अपने साथ काम करने वाले लोग, इन सब पर बहुत ज़्यादा ध्यान रखता है और नज़र रख के चलता है। अब यहाँ पर जब मिथुन राशि पड़ गई, इसका मतलब वो एक से अधिक कार्य करने की काबिलियत ले लेता है। इसका मतलब डबल सोर्स ऑफ इनकम बनाओगे आप, एक जो सबको पता होगी, एक जो बहुत कम को पता होगी। गलत कार्य नहीं कर रहे हैं आप, सही कार्य करेंगे, लेकिन फिर भी ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि यहाँ पर आपकी एक काबिलियत बन जाती है, जिसे हम कहते हैं ना एक फुल टाइम और एक पार्ट टाइम। तो ज़रूरी थोड़ी ना है सबको बताना कि पार्ट टाइम से हम कितना कमाते हैं। तो इसलिए मिथुन राशि अष्टम भाव में बैठ के आपको एक काबिलियत देती है, तो कमी भी कुछ देगी ज़रूर, बिल्कुल कमी देगी। कमी ये देगी दर्शकों कि आपको कहीं ना कहीं कुछ लोगों से सम्मान कभी नहीं मिलेगा, और यह वो लोग हो सकते हैं जिनसे आप सबसे ज़्यादा उम्मीद करते हैं कि कम से कम ये लोग तो हमें सम्मान दें। अब ये चाहे आपके घर के बड़े बुजुर्ग हों या फिर आपके गुरु हों या फिर कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसको आप बहुत ज़्यादा सम्मान दे रहे हैं और वापसी में चाहते हैं उससे सम्मान मिले, नहीं मिलेगा। उम्मीदें छोड़ दीजिए मिथुन राशि वालों, आपका अष्टम भाव में जन्म की राशि पड़ रही है, समझिए मेरी इस बात को। अब अगली राशि पर आते हैं कि अगर आपकी कर्क राशि अष्टम भाव में है और चंद्रमा वहीं बैठे हैं, इसका मतलब आपकी जन्म की राशि अष्टम भाव में पड़ गई कर्क बनकर। ऐसी परिस्थितियों में दर्शकों आपको एक बात पर खास तौर पर ध्यान देना है, आपको अपने क्रोध पर बहुत नियंत्रण रखना है। देखिए, हमेशा ना क्रोध दिखाया नहीं जाता। आपकी ये कर्क राशि कहती है कि आप अपने क्रोध को अपने अंदर ही बसा लो, इंतज़ार करो, संयम करो, उस संयम की साधना करो, अल्टीमेटली आप रिवेंज लेंगे। पर किस तरह का रिवेंज? आप बिल्कुल सामने से बदला नहीं लोगे, आप किसी का नुकसान भी नहीं करोगे। पर आपने बचपन में एक कहानी सुनी होगी ना कि एक लकीर को ना काटना है ना मिटोना है, लेकिन उसे छोटा करना है, तो उसका क्या रास्ता है? उसके बिल्कुल बगल में एक लंबी लकीर खींच दो। तो ये आपकी क्वालिटी बन जाती है कर्क राशि वालों की, जब अष्टम भाव में उनकी पड़ती है कर्क राशि। मतलब ये रहा कि आपको अपनी काबिलियत के अनुसार आगे चलते रहना है, आपको बिल्कुल सामने वाले पर क्रोध करके बदले की भावना से जवाब नहीं देना है। ध्यान रखना मेरी इस बात को, क्योंकि दर्शकों आपने समंदर देखा होगा ना, ऊपर से बड़ा उथल पुथल पर अंदर से शांत। ऐसा व्यक्तित्व की क्वालिटी तो दे देगी यहाँ पर बैठ के कर्क राशि, पर आपको भी तो थोड़ा ध्यान रखना है ना दर्शकों। अच्छा, कमी क्या रहेगी? कमी ये रहेगी कि आप बहुत ही ज़्यादा इमोशंस के अंदर अप्स एंड डाउन्स को फील करोगे, रिलेशनशिप में कई बार नुकसान उठाओगे, बहुत सारे लोगों से प्यार में धोखा खाओगे। ऐसी परिस्थितियों में सावधानी अधिक है। इसका मतलब अपने आप को सेल्फ डिप्रेशन मोड में मत जाने देना। मैंने आपसे कहा ना, आपकी क्वालिटी है पलटकर जवाब ना देने की, उस क्वालिटी को मजबूत करना है, सख्त करना है, तो आप ग्रोथ ज़रूर करोगे।
अब बात अगली राशि की, यानी कि सिंह राशि। अगर सिंह राशि अष्टम भाव में पड़ रही है, चंद्रमा वहीं पर है आपके जन्म पत्री के अंदर, तो जन्म की राशि सिंह राशि हो गई। इसका अष्टम भाव से कनेक्शन हो कि क्या प्रभाव पड़ेगा? यह प्रभाव पड़ेगा दर्शकों कि अब आपको ये लगेगा कि हर टॉपिक पर मेरे को विजय चाहिए, मेरे को हर विषय में ही जीतना है, हार बर्दाश्त ही नहीं होगी। ये एक नेगेटिविटी बना देगी यहाँ पर सिंह राशि। कहने का मतलब ज़्यादा से ज़्यादा बातों को अपनी ईगो तक मत लेके जाया करो। सेल्फ रिस्पेक्ट और ईगो में ना बड़ी पतली सी लाइन होती है, ध्यान रखिए कृपया करके इस बात को। ये कमी कर देती है यहाँ पर। बात बात पर आपको ऐसा लगेगा कि सामने वाले ने मुझे ऐसा कहा कैसे, आज इसी पल इस व्यक्ति को मेरे को जवाब देना है। बिल्कुल ऐसा मत कीजिए, आपको हर बात को ईगो पर ले जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। क्यों ऐसा कह रहा हूँ? क्योंकि यहाँ बैठकर एक काबिलियत भी तो दे रही है। आप समाज में अपनी प्रतिष्ठा को बढ़ा सकते हैं, पब्लिक में फेमस हो सकते हैं। कौन होता है यह समाज और पब्लिक? ये वो समाज और पब्लिक है आपके लिए जो आपके साथ काम करने वाले लोग हैं, जो आपके साथ घर परिवार, रिश्तेदार, पड़ोसी हैं, वो आप पर बहुत भरोसा करते हैं, आपकी काबिलियत को जानते हैं। परंतु आप जब हर बात को ईगो पे लेके जाएंगे तो क्रोध में कई बार ऐसा बोल जाएंगे जिसके कारण सामने वाले से आपके रिश्ते टूट जाएंगे। जबकि यहाँ पर बैठी सिंह राशि एक कमाल की चीज़ देती है, आप मैनेजमेंट बहुत अच्छी कर सकते हो, चीज़ों को संभाल बहुत अच्छा सकते हो, किसी भी चीज़ को किस तरह से कंक्लूज़न पे लेके आना है, ये क्वालिटी आपको अष्टम भाव में बैठी हुई सिंह राशि, जहाँ चंद्रमा बैठे हैं, आपको दे सकती है। उसका इस्तेमाल कीजिए ना, तो स्वयं को भी ज़रा मैनेज कर लीजिए। दर्शकों, सुनने में मेरी बातें अगर बुरी लग रही हो तो भी कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, और आप पर अप्लाई कितनी हो रही है ये भी कमेंट बॉक्स में बता देना। साथ ही दर्शकों, अब अगली राशि पर आते हैं, कन्या राशि। कि कन्या राशि आपके अष्टम भाव में बैठ गई, वहाँ पर चंद्रमा भी बैठे हैं, यानी जन्म के राशि अष्टम भाव में, जो कि कन्या बन के आ गई। क्या करें, किस तरह का व्यक्तित्व हो सकता है जो बहुत ज़्यादा प्रभावित होगा? यहाँ पर दर्शकों, ज़िंदगी में जिन बदलाव को आप झेलते आ रहे हैं ना, उन बदलाव के प्रति नेगेटिव ना होना कोई आपसे ही सीख ले। बड़े पॉजिटिव व्यक्ति बन जाते हो आप इस मामले में। लेकिन अगर कभी थोड़ा सा भी नेगेटिव होते हो तो भाग्य पर और ईश्वर पर भरोसा रखा करो, जो आपकी ताकत है। आप किसी भी चीज़ की गहराई में जाने की क्षमता रखते हैं, हर बात के पॉजिटिव और नेगेटिव सभी पहलुओं को ढंग से देखते हैं, फिर एनालाइज करते हैं, फिर जाके किसी नतीजे पे पहुंचते हैं। तो यही क्वालिटी मेंटेन कीजिए कन्या राशि वालों, जब अष्टम भाव में पड़ रही है आपकी राशि। क्योंकि जब भी आप दिखावे में या इमोशंस में बह जाओगे ना, बेड़ा गर्क कर लोगे। बड़ा सख्त शब्द है, पर जानबूझ के कह रहा हूं कन्या राशि वालों, बेड़ा गर्क इस तरीके से आप सामने वाले को सारी तो राज की बातें बता दोगे, अपने सारे ट्रिक्स बता दोगे, अपने काम धंधे की सारी स्ट्रेटजीज बता दोगे। ये सिर्फ तब करोगे जब दिमाग बंद करके दिल खोल दोगे। तो जरा दिल पर ताला लगाओ और दिमाग को खोल के रखो। अष्टम भाव में बैठी हुई कन्या राशि बड़ा कमाल कर रही है आपके साथ। आप बड़े से बड़े व्यक्ति को मात दे सकते हो, पर आपको अपनी इसी बुद्धि के साथ चलना है जो कन्या राशि अष्टम भाव में बैठ के आपको दे रही है। आपका काम नहीं चलेगा इमोशन से, लेकिन जो आपके बहुत करीबी प्रियजन है ना, जैसे जीवन साथी, संतान, उनके साथ चलेगा, क्योंकि वहाँ पर तो आप एक ही चीज़ दिखाते हैं, डेडिकेशन। तो दिखाओ, कोई दिक्कत नहीं है। दिखाने पे दर्शकों को याद आया कि अगर आप ये देखना चाहते हैं कि एक राशि किस तरह से आपकी जन्म राशि बहुत प्रभाव देती है आपके जीवन पर, अर्थात राशियों की विस्तृत जानकारी लेना चाहते हैं, तो आ जाइए हमारी उस प्लेलिस्ट पर जहां हर एक राशि के बारे में अलग-अलग तरह की वीडियोस हैं। आपके व्यक्तित्व को अलग-अलग तरीके से बताया और समझाया गया है कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, किस तरह की पर्सनैलिटी होती है, कौन आपके अधिक मित्र रहेंगे। कोशिश तो करी है दर्शकों। अगर आपको उसमें अपनी जन्म राशि की या अपनों की जन्म राशि की वीडियो देख के अच्छे लगे, चैनल तुरंत सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीडियो को भी लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना है दर्शकों। अब अगली राशि पर आते हैं, यानी कि तुला राशि। अगर आपकी जन्म की तुला राशि अष्टम भाव में है, यानी चंद्रमा वहीं पर बैठे हैं, ऐसी परिस्थिति में क्या होने वाला है, अर्थात व्यक्तित्व पर आपके ऐसा प्रभाव पड़ेगा दर्शकों कि आप बीच रास्ते में ही चीज़ों को छोड़ देने की आदत बना लेंगे। कहने का मतलब रहा कि इस टारगेट की तरफ जा रहे थे, आधे रास्ते में ही छोड़ दिया। ऐसा इसलिए क्योंकि कंफ्यूज हो गए, आप तो कुछ और ही सोच के जा रहे थे, वो कुछ और ही निकला। ये अष्टम भाव की यहाँ पर नेगेटिविटी ये राशि देती है। कहने का मतलब आपके अंदर वैसे तो बैलेंस रहने की बड़ी अच्छी क्वालिटी है, हर बात को तोल लेते हो, मोल लेते हो, लेकिन दर्शकों आप हमेशा अनसर्टेनिटीज़ के कारण कंफ्यूज हो जाते हो। ज़रूरी तो नहीं है जो सोच के जा रहे थे बिल्कुल वैसा ही हो, बिल्कुल ऐसी ही परिस्थितियां और स्थितियां आपको मिल जाएं। तो ज़रा इस मामले में सोचो, बिल्कुल चिंतन करो। तो तुला राशि अष्टम भाव में बैठ के चाहती तो यही है अपने टारगेट तक पहुंच जाओ, लेकिन बीच-बीच में भटकाने की कोशिश करेगी। जैसे मेन हाईवे पे चलते हुए यू टर्न्स आ जाते हैं ना, और आप मुड़ गए उसी यू टर्न से, क्यों मुड़े भाई, थोड़ा सा और चल देते, थोड़े से और हिम्मत लगा लेते, पहुंच जाते अपने टारगेट पर। ध्यान रखना मेरी इस बात को, सबसे बड़ी काबिलियत भी यही है और सबसे बड़ी कमी भी यही है यहाँ पर बैठकर तुला राशि वालों की। तो ज़रा संतुलन के साथ आगे बढ़ो, बढ़ते रहो, धीरे धीरे आगे बढ़ते रहो, डेफिनेटली टारगेट अचीव करोगे। यू टर्न मारने की आदत छोड़ दो। अब इसी बात को आगे लेके चलते हैं और वृश्चिक राशि वालों की बात करते हैं कि वृश्चिक राशि अष्टम भाव में पड़ गई है।
यानी कि अब आपके व्यक्तित्व पर बहुत प्रभाव पड़ने वाला है। किस तरह से? यहाँ पर दर्शकों, मैं तो यही कहूँगा कि आप बचपन से ही अपने आप की पर्सनैलिटी को सेल्फ डेवलप करते चले आ रहे हो। यहाँ पर इस बात का खास ध्यान रखना है कि आपको एक चीज़ करनी है जिसे कहते हैं ज़ीरो एक्सपेक्टेशन। उम्मीदें करनी ही नहीं है, चाहे वो अपने हों, चाहे वो पराए हों, चाहे वो दुनिया में कोई भी हो। आप अपनी काबिलियत के बेस पर ऊंचाइयाँ छू जाओगे। और जब आप सोचोगे चलो मिलकर सब चलते हैं, चलो मिलकर ग्रोथ करते हैं, कोई नहीं मिलने वाला, सब पीठ पीछे छुरा घोप कर जाएंगे। इस बात को कटु शब्दों में मान लो और अपने जहन में बैठा लो। अगर ऐसा कर लोगे ना तो आपका मन शांत रहेगा, नहीं तो बिना वजह ही बदनामी मोल लेते रहोगे, बिना वजह ही रिश्ते और संबंध टूटते चले जाएंगे, बिना वजह ही मुंह पर लोग गलत बोलते चले जाएंगे। और जो कि आपकी अच्छी क्वालिटी है ना, यहाँ पर बैठी हुई वृश्चिक राशि अष्टम भाव में, वो है डिप्लोमेसी, जो आमतौर पर वृश्चिक राशि में आती नहीं है, पर यहाँ आ जाएगी। ये डिप्लोमेसी का इस्तेमाल करो, लोगों को अपनी पर्सनैलिटी पता ही मत लगने दो, करके देखो आपको आनंद आएगा। और जो कर रहे हैं वो बताना कमेंट बॉक्स में कि थोड़ा आपकी पर्सनैलिटी के बारे में जज करने में लोगों को जब दिक्कत आती है तो कितना कंफ्यूज होते हैं और आप मन ही मन कितना मुस्कुराते हैं। ध्यान रखिएगा मेरी इस बात को जो मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि अपनी इस पर्सनैलिटी को थोड़ा सा छुपा लेंगे तो अच्छा रहेगा, बिल्कुल एक्सपेक्टेशन मत कीजिए। अब अगली राशि की बात, यानी कि धनु राशि अगर आपके अष्टम भाव में है, यानी चंद्रमा जन्म कुंडली में अष्टम भाव में है, वहाँ धनु राशि पड़ती है तो जन्म की राशि अष्टम भाव में हो गई। इस कनेक्शन के कारण यह इफेक्ट पड़ेगा दर्शकों कि कहीं ना कहीं आपकी कुंडली ये चाहती है कि अब आप ज़िंदगी में तरक्की करो। आप ज़्यादातर चीज़ों को जिस तरह से भी देखते हो उसको थोड़ा सा बदलाव करने की कोशिश करो और सिर्फ अपने नज़रिए से देखना शुरू करो। अगर आप चाहेंगे कि दूसरे के नज़रिए को ज़्यादा समझ लें तो यहाँ धनु राशि आपका हेल्प नहीं करेगी। अष्टम भाव में बैठ के धनु राशि यही कहती है, अपनी सोचो, अपना टारगेट बनाओ, अपनी लाइफ के बारे में देखो, जिसको जो देखना है देखता रहे, हम अपनी लाइफ को आगे बढ़ाएंगे। आप चाहे आप इसे कठोर शब्दों में सेल्फिश ही कह लीजिए, जिसे ये मानना है वो भी मान ले कि हम सेल्फिश हैं। ऐसी नेचर अगर आप बनाएंगे ना तो फिर होगा क्या, आप कई बार जिस कारण लास्ट स्टेज पर आकर भी चीज़ों से हट जाते हैं, आपकी जगह किसी और को प्रमोशन मिल जाती है, आपके किए हुए काम का फ़ायदा किसी और को मिल जाता है, वो सब नहीं होगा। फिर वो तब अच्छा हो जाएगा अगर आप इस मामले में प्योरली अपनी सोचेंगे। तो यहाँ बैठी हुई धनु राशि फिर दिमाग बहुत ज़्यादा देती है। अब आप चलाओगे ही नहीं उस दिमाग को तो कोई क्या करेगा। तो थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखिए, सेल्फिश होना कभी-कभी अच्छा होता है और यहाँ बैठ के तो कुछ ज़्यादा ही अच्छा हो जाएगा। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप दूसरों को नुकसान दें, पर अपने बारे में सोच के ग्रो करने में बुराई क्या है धनु राशि वालों। अष्टम भाव का थोड़ा अच्छे से इस्तेमाल कर लो। ऐसे ही मकर राशि वालों की बात करते हैं। अष्टम भाव में मकर राशि चंद्रमा के साथ कर क्या रही है, हमारी ज़िंदगी में चाहती क्या है वो? वो यह चाहती है कि आप सबके साथ विकास करो, सबके साथ ग्रोथ करो। ग्रुप बनाने की काबिलियत आपके अंदर बहुत अच्छी है। आप कहीं ना कहीं लोगों से मिलते हैं, बातचीत करते हैं, समाज के साथ जुड़ते हैं। यही बात तो आपकी क्वालिटी है अष्टम भाव के अंदर। आप प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ को अलग रखते हैं। आप लोगों के साथ एक बड़ा अच्छा सामंजस्य बना लेते हैं, क्योंकि यहाँ बैठी मकर राशि फाइनली ये कहती है कि मेरे को सबके साथ मिलकर चलना है और सबको अपने साथ लेकर चलना है। तो ये क्वालिटी आपकी बहुत अच्छी होती है। लेकिन कमी भी बता रहा हूँ इस वीडियो में। तो मकर राशि वालों की ये कमी रह जाती है कि कभी-कभी सारी दुनिया की सोचने के चक्कर में यहाँ अष्टम भाव में आप अपने परिवार को थोड़ा इग्नोर कर देते हैं। इसके कारण आपकी संतान आपसे नाराज़ हो जाती है। इस कारण कभी-कभी आपकी संतान आपको छोड़कर चली जाती है। तो थोड़ा संतुलन बनाइए ना, समाज और परिवार के बीच में संतुलन बनाइए मकर राशि वालों, बना लेंगे आप, मुझे पूरा भरोसा है। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताते रहिए आप लोग कि कितना किस तरह से ये अष्टम भाव में बैठकर जन्म की राशि आप पर प्रभाव डाल रही है। अब अगली राशि यानी कि कुंभ राशि। कुंभ राशि जब यहाँ बैठती है यानी अष्टम भाव में चंद्रमा के साथ आपकी जन्म की राशि बैठ गई कुंभ, इसका मतलब ये रहा दर्शकों, आपको अपनी बात किसी को समझाने में दिक्कत आने वाली है, सामान्यता नहीं आती है। लेकिन जब आप अपनी फीलिंग्स को पूरी तरह से कह देना चाहते हैं ना, उसी समय आपकी ज़बान बंद हो जाती है, आप बातें कह ही नहीं पाते। सामने वाला चाहे रूठ कर चला जाए, आप चुपचाप बैठे रहते हो, बता दूंगा, कह दूंगा, बाद में समझा दूंगा, आज ज़रूरी है कहना, आज ज़रूरी है बोलना, कुछ इस तरह के विचार आने लगते हैं। बहुत गलत विचार हैं ये, थोड़ा कंट्रोल कीजिए इस अष्टम भाव में बैठी हुई अपनी कुंभ राशि को। अगर जीवन में अकेले नहीं रह जाना चाहते हो ना, तो मेरी इस बात पर खास ध्यान दो कुंभ राशि वालों। आप तुरंत अपनी नाराज़गी भी और अपना प्यार भी जाहिर कर दिया करो। दिक्कत क्या है, अगर आप उसमें विलंब करोगे तो ज़िंदगी भी फिर आपके साथ विलंब कर देगी यहाँ बैठकर। यह आपकी नेगेटिव बात है। अच्छी बात क्या है, रिश्तों को निभाने में हो तो बहुत अच्छे, पूरा डेडिकेशन दिखाते हो, जिसने जो मांगा उसको वो दे देते हो, कोई विलंब नहीं करते। जब डेडिकेशन में कोई विलंब नहीं करते, रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ में कोई विलंब नहीं करते कुंभ राशि वालों या अष्टम भाव के कारण, तो कहने में क्यों विलंब करते हो? तुरंत बोल दिया करो, छोटी सी बात है पर आप समझ लो तो अच्छा है, आपके ज़िंदगी के लिए अच्छी रहेगी। अब आखिरी राशि की बात करते हैं कि अगर मीन राशि अष्टम भाव में बैठ गई, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये है कि आपका जन्म का चंद्रमा अष्टम में है, मीन राशि के अंदर, अर्थात आपके कॉन्फिडेंस के अंदर बार-बार कमी आएगी। आप चाहेंगे तो बहुत कुछ करना, लेकिन कुछ ना कुछ अड़चने आती ही रहेंगी। ये अष्टम भाव देता तो ज़रूर है, लेकिन काबिलियत भी एक बात और दे रहा है। वो कहते हैं ना, जो गिर कर उठ गया वो ही कमाल कर रहा है, और आप इस कमाल को करने की क्षमता रखते हैं। सिर्फ कुछ समय इंतज़ार कीजिए। जो समय विपरीत जा रहा है उस समय बेकार की जद्दोजहद में मत लगिए। यहाँ मीन राशि कहती है शांत हो जाइए, उस समय आध्यात्मिक तरह की तरफ ध्यान दीजिए, यानी अपने आप को किसी तरह से भी अपने धर्म या अपने संगठन में जोड़ के रखिए, या धार्मिक प्रक्रियाओं की तरफ। और कुछ नहीं तो इससे बिल्कुल अलग एक बात बताता हूँ, शॉपिंग ही कर लीजिए अगर बजट अलाउ कर रहा है तो। तो मीन राशि वाले अष्टम भाव में बैठ के जब ऐसा कुछ करेंगे ना, तो उस समय को पार कर देंगे। फिर आपका दिमाग जागृत अवस्था में आ जाएगा, यानी जब वो समय पार हो जाएगा तब आपका क्रिएटिविटी वाला दिमाग निकल लगाएगा जो फाइनली आपको रिजल्ट देगा। यानी फिर आप वही चीज़ें जो नहीं कर पा रहे थे बड़े अच्छे से कर पाओगे। तो सिंपल रूल है यहाँ पर, जब मामला गड़बड़ हो तो थोड़ा शांत होकर बैठ जाओ मीन राशि वालों, अष्टम भाव यही चाह रहा होता है आपसे। थोड़े समय में लहरें शांत हो जाएंगी, फिर नाव दौड़ा लेना समंदर में, कौन मना करता है। दर्शकों, अष्टम भाव में बैठी हुई आपकी जन्म की राशि प्रभाव तो बहुत सारे दे रही है। अगर आप बहुत डिटेल में जानना चाहते हैं तो थोड़ा कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपकी जन्म की राशि अष्टम में है और आप डिटेल में जानना चाहते हैं। कोशिश करूंगा हर राशि का अलग-अलग जानकारी लेके आने की। पर ये वीडियो कैसी लगी ये भी बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, इसलिए लाइक भी कीजिए, शेयर भी और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।